नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ tutorial on this makeup look. मैंने आज black smokey eye look create किया है। आशा करती हूँ कि आपको ये ओवरऑल मेकअप लुक अच्छा लगेगा। अगर आपको जानना है कि मैंने इस मेकअप लुक को कैसे क्रिएट किया है, then please continue watching.
ये है मेरी बेयर स्किन विदाउट मेकअप। सबसे पहले मैं लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ, तो मैं यूज़ कर रही हूँ ईओएस का हनी एप्पल लिप बाम। अब मैं अपने फेस और नेक पर अप्लाई कर रही हूँ द फेस शॉप का वाइट सीड मॉइस्चराइजिंग लोशन। ये मेरी normal to dry skin type को सूट करता है। अब हम प्राइमर को अप्लाई करेंगे, तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ रिमल का लास्टिंग फिनिश प्राइमर। ये प्राइमर मैं अपनी टी जोन पर अप्लाई कर रही हूँ और ये प्राइमर मेरी स्किन को एक ग्लो इफेक्ट देता है। प्रोडक्ट को मैं रिंग फिंगर की मदद से अप्लाई कर रही हूँ और ब्लेंड भी कर रही हूँ। आज हम यूज़ करेंगे लैक्मे का nine to five primer plus matte foundation in the shade warm beige. अब हम फाउंडेशन में मिक्स कर रहे हैं स्ट्रोबिंग लिक्विड, जो कि है मेबलिन का face studio strobing liquid in the shade medium. Mixture को मैं अपने फेस और नेक पर अप्लाई कर रही हूँ फिंगर की मदद से। रियल टेक्निक्स के फाउंडेशन ब्रश पर मैंने स्प्रे किया है वेट एंड वाइल्ड के नेचुरल मेकअप सेटिंग स्प्रे को, और अब मैं फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। काफ़ी हल्का हाथ रखें जब आप फाउंडेशन को ब्लेंड कर रहे हों, ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं। और ब्रश को मैं सर्कुलर मोशन में चला रही हूँ और प्रोडक्ट को ब्लेंड कर रही हूँ। एली गर्ल प्रो का ऑरेंज कलर करेक्टर अप्लाई कर रही हूँ मैं अपनी आई एरिया पर। अब मैं रिंग फिंगर की मदद से प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ऑरेंज कलर करेक्टर का इस्तेमाल मैंने इसलिए किया है ताकि डार्कनेस कैंसिल आउट हो जाए। अब मैं कंसीलर को अप्लाई कर रही हूँ, तो आज मैं यूज़ कर रही हूँ लॉरियल का infallible concealer in the shade biscuit. Concealer को ब्लेंड करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ पैक का 272 कंसीलर ब्रश। अगर आपको ब्रश का इस्तेमाल करना पसंद नहीं है अपनी आई एरिया पर, तो आप डैम्प स्पंज का इस्तेमाल करें या फिर अपने फिंगर का इस्तेमाल करके भी आप कंसीलर को ब्लेंड कर सकते हैं। अब मैं कंसीलर को सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ नायका का skin genius powder in the shade warm honey.
Shein के ब्रश पर मैंने पिक किया है।
नायका के स्किन जीनियस कॉम्पैक्ट पाउडर को और फेस और नेक पर लगे हुए फाउंडेशन को सेट कर रही हूँ। मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का brunettes do it better eyebrow pencil. ये आईब्रो पेंसिल मुझे बहुत ही अच्छी लगती है क्योंकि ये मेरी आईब्रो है को सूट करती है और इसका फिनिश नेचुरल दिखता है। अब हम मेबलिन के जेल आईलाइनर का इस्तेमाल करेंगे। ये एक ब्लैक जेल आईलाइनर है। इसे मैं ब्रश की मदद से, जो कि मेबलिन का ही ब्रश है, उस ब्रश की मदद से अपनी आईलिड पर जेल आईलाइनर को अप्लाई कर रही हूँ और ब्लेंड कर रही हूँ।
सेफोरा के आई शेडो ब्रश की मदद से मैं जेल आईलाइनर को स्मच कर रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। प्रोडक्ट को मैंने क्रीज के नीचे ही रखा है और अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। अब मैं जेल आईलाइनर को फिर से अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलिड पर और कलर को इंटेंसिफाई कर रही हूँ। हमने जेल आईलाइनर को इसलिए अप्लाई किया था ताकि हमारे ब्लैक आई शेडो को एक बेस मिल जाए। मैंने जेल आईलाइनर का इस्तेमाल किया है अपनी आईलिड पर। आप चाहें तो किसी भी काजल पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज मैं यूज़ करने वाली हूँ वेट एंड वाइल्ड का colour icon palette in the variant my glamour squad. उसमें से मैंने ब्लैक आई शेडो को पिक किया है मॉर्फिक के पेंसिल ब्रश पर और अपनी आईलिड पर पैक कर रही हूँ। मैंने एक पेंसिल ब्रश का इस्तेमाल किया है ताकि मैं प्रिसाइसली ब्लैक आई शेडो को प्लेस कर पाऊँ और ब्लेंड कर पाऊँ। अब मैं दोबारा से पिक कर रही हूँ ब्लैक आई शेडो को और रीअप्लाई कर रही हूँ, कलर को मैं इंटेंसिफाई कर रही हूँ। अब हम अप्लाई करेंगे जेल आईलाइनर को अपनी दूसरी आईलिड पर। तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मेबलिन का जेल आईलाइनर और ये ब्रश जो है ये जेल आईलाइनर के साथ ही आया था, तो मैं उसी ब्रश का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब मैं सेफोरा के आई शेडो ब्रश की मदद से जेल आईलाइनर को स्मच कर रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। आज हम black smokey eye look create कर रहे हैं तो प्रोडक्ट्स को ब्लेंड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हमारा आई लुक क्लीन दिखे और मेसी ना लगे। मैं जेल आईलाइनर को रीअप्लाई कर रही हूँ और कलर को अच्छे से इंटेंसिफाई कर रही हूँ। अब मैं सेफोरा के ब्रश की मदद से हार्श एजेस को सॉफ्टन कर रही हूँ। वेट एंड वाइल्ड के कलर आइकन पैलेट में से मैंने पिक किया है ब्लैक आई शेडो को और अपनी लिड पर पैक कर रही हूँ। बहुत ही केयरफुल रहें जब आप ब्लैक आई शेडो के साथ काम कर रहे हों। आप बहुत ही कम क्वांटिटी पिक करें एक बार में और धीरे धीरे करके कलर को इंटेंसिफाई करें। फ़िलहाल मैं शी इन के आई शेडो ब्रश की मदद से हार्श एजेस को सॉफ्टन कर रही हूँ। अब मैं एक बेसिक विंग लाइनर ड्रॉ करूँगी तो मैं यूज़ कर रही हूँ अपना फेवरेट निक्स का एपिक इंक आईलाइनर। ये एक ब्लैक आईलाइनर है और इसकी ब्रश टिप बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। मैं आराम से विंग लाइनर ड्रॉ कर पाती हूँ। अगर आपने इस आईलाइनर को ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर से करें क्योंकि ये काफ़ी पिगमेंटेड है, इजी टू अप्लाई है और इजी टू रिमूव है। अब मैं अपनी पूरी वाटर लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ मैक कॉस्मेटिक्स के Technakohl eyeliner pencil in the shade Graph Black को। मेरी आईज़ काफ़ी सेंसिटिव हैं और उस पर यूजुअली कोई काजल नहीं टिकता है, पर ये काजल मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया क्योंकि ये पिगमेंटेड भी है और मेरी वाटर लाइन पर टिकता भी है। वेट एंड वाइल्ड के आई शेडो पैलेट से मैंने पिक किया है ब्लैक आई शेडो को मॉर्फिक के पेंसिल ब्रश पर और अपनी लोअर लैश लाइन पर ब्लैक आई शेडो को अप्लाई कर रही हूँ। अब शी इन के फ्लैट आई शेडो ब्रश पर मैंने पिक किया है कंसीलर को। ये लॉरियल का infallible concealer in the shade biscuit है। इस कंसीलर की मदद से मैं अपनी आउटर we के एजेस को क्लीन कर रही हूँ। ऐसा करने से हमारा आई लुक जो है वो शार्प दिखेगा।
कंसीलर को सेट करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ नायका का स्किन जीनियस कॉम्पैक्ट पाउडर। मेरी लेफ़्ट आई पर आई शेडो कुछ ज़्यादा ही ऊपर तक लगा लिया था मैंने, उसे मैं क्लीन कर रही हूँ माइसलर वाटर की मदद से। अब मैं लैशेज़ को कर्ल करूँगी तो मैं यूज़ कर रही हूँ वी ओ बी का लैश कर्लर। अब हम मस्कारा अप्लाई करेंगे तो आज यूज़ कर रही हूँ मैं एसेंस कॉस्मेटिक्स का लैश प्रिंसेस मस्कारा। ये बहुत ही अच्छा मस्कारा है, वॉल्यूमाइज़ करता है मेरे लैशेज़ को और लेंथन भी करता है। वाटर रेजिस्टेंट मस्कारा है और ये मेरा फेवरेट मस्कारा है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका सबसे ज़्यादा फेवरेट कौन सा मस्कारा है। I would love to know. ये है वेट एंड वाइल्ड का what shady beaches bronzer. इसे मैं अपने फेस को कॉन्टोर करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। प्रोडक्ट को मैंने हॉलोज ऑफ the cheeks पर अप्लाई किया था और अब मैं प्रोडक्ट को ब्लेंड कर रही हूँ। इसी कॉन्टोर पाउडर की मदद से मैंने जॉ लाइन को भी डिफाइन किया है। आज मैं यूज़ करने वाली हूँ बी एच कॉस्मेटिक्स का chocolate cherry truffle palette. Wet n Wild के ब्लश ब्रश की मदद से मैं प्रोडक्ट को अपने चीक्स पर अप्लाई कर रही हूँ। ये जो कलर मैं अपने चीक्स पर अप्लाई कर रही हूँ वो ज़्यादा नहीं दिख रहा है मेरी चीक्स पर, क्योंकि वो मोर और लेस मेरी स्किन टोन के कलर का ही है। अब मैं बेस मेकअप को सेट करने के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ निक्स का ड्यूई फिनिश सेटिंग स्प्रे। आज मैं यूज़ कर रही हूँ मेकअप रेवोल्यूशन का supreme highlighter palette in the variant metal. Highlighter को मैं अपने high points of the face पर अप्लाई कर रही हूँ और हाइलाइटर को अप्लाई करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ सोइवा का लक्स हाइलाइटर ब्रश। अब मैं अपने ब्राउ बोन्स को हाईलाइट कर रही हूँ हाइलाइटर की मदद से और inner corner of the eyes पर भी मैं हाइलाइटर को अप्लाई कर रही हूँ। अब मैं अपनी लिप्स को लाइन करूँगी तो मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का lip liner in the shade chestnut. ये एक रेडिश ब्राउन लिप पेंसिल है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ कलर पॉप की lipsticks in the shade sassy. ये वाइल्ड चाइल्ड कलेक्शन का हिस्सा है। ये एक ब्राउन लिपस्टिक है, इसमें हिंट ऑफ रेड भी है। सैटन फिनिश की है ये लिपस्टिक और मुझे ये लिपस्टिक बहुत ही अच्छी लगी। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ लिप ग्लॉस, तो ये है प्रेटी बाय फ्लोरमार का रोज़ गोल्ड लिप ग्लॉस। इसे मैं सेंटर ऑफ the lips पर अप्लाई कर रही हूँ। ये इयररिंग्स और नेकलेस का सेट मैंने इंडिया से परचेज़ किया था और अब मैं इस सेट को पहन रही हूँ। मुझे ऑक्सीडाइज्ड ज्वेलरी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। मुझे ये सेट लाजवाब लगा, बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये। ये रिंग मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की थी और ये है अपना कंप्लीट मेकअप लुक। मुझे ये मेकअप लुक अच्छा लग रहा है। स्मोकी आईज़ जो है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही हैं। पर्सनली मुझे मेसी आई लुक्स बिल्कुल भी पसंद नहीं आते हैं, इसलिए मैं शार्प आई लुक्स क्रिएट करना पसंद करती हूँ और मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छा और शार्प आई लुक दिख रहा है। ये है close up of the makeup look. कितना अच्छा लग रहा है आज का makeup look. Plus smokey eyes के साथ मैंने ब्राउन लिप्स को पेयर किया है। अगर आपको पसंद नहीं आया है ये लिपस्टिक तो आप म्यूटेड न्यूड लिपस्टिक का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने लिप्स पर।
I look को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए। आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज का मेकअप लुक पसंद आया या नहीं। क्या आप इस तरह के मेकअप लुक्स को क्रिएट करना पसंद करते हैं? जस्ट इन केस आप इस मेकअप लुक को रिक्रिएट करेंगे तो मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करना बिल्कुल ना भूलें। इंस्टाग्राम हैंडल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके लिए किसी तरह से हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है, मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं नई वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप आकर मेरे चैनल पर उस वीडियो को देखें। आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो थैंक यू वेरी मच. आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। आप मुझे अपना फीडबैक ज़रूर से दें। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि आप मेरे चैनल के बारे में क्या सोचते हैं। इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रखेंगे। मैं जल्द ही मिलती हूँ मेरी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.